जी हाँ दोस्तों, अगर आपके पास किसी भी बैंक का क्रेडिट कार्ड नहीं है और आप एक न्यू क्रेडिट कार्ड बनवाना चाहते हैं तो आप अमेजन पे का icici credit card बना सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आप आसान किस्तों पर कोई भी मोबाइल या अन्य इलेक्ट्रॉनिक आइटम लेना चाहते हैं तो Amazon pay ICICI credit card की मदद से ले सकते हैं। इस कार्ड को amazon ने icici bank के साथ मिलकर बनाया है और इसे 2018 में लॉन्च किया गया था। अब तक 1.4 मिलियन से भी अधिक लोग इस कार्ड को बना चुके हैं। दोस्तों, इस कार्ड की खास बात यह है कि यह कार्ड आपको लाइफ टाइम फ्री में मिलने वाला है। ना तो इसमें कोई हिडन चार्ज लगेगा और ना ही इसमें आपको एनुअल चार्ज देना पड़ता है। साथ में आप जितनी भी बार इस कार्ड से शॉपिंग या बिल पे करते हैं तो आपको ढेर सारा कैशबैक भी मिलता है। इस कार्ड को बनाने के लिए नहीं आपके पास से सैलरी स्लिप मांगा जाता है और न ही कोई इनकम टैक्स सर्टिफिकेट। इस कार्ड को बनाने के लिए आपके पास आधार कार्ड व पैन कार्ड और बैंक अकाउंट होना ज़रूरी है। आज मैं आपको लाइव प्रोसेस में बताने वाला हूं कि इस कार्ड को बनाने के लिए आपको कैसे अप्लाई करना है, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना और कोई भी स्टेप मिस मत करना। तो चलिए बिना देरी किए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये चैनल का एनालिटिक्स है जो कि बता रहा है कि इस चैनल को सिर्फ दो परसेंट लोग ही सब्सक्राइब करते हैं, बाकी 98% लोग वीडियो तो रेगुलर देखते हैं बट चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं। तो प्लीज़ आप ऐसा मत करो, चैनल को अभी सब्सक्राइब करो और वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, इसके लिए सबसे पहले आपको आ जाना है amazon वाली एप्लीकेशन के अंदर। यहाँ पर आप देख सकते हैं amazon वाली एप्लीकेशन को आपको ओपन कर लेना है। जैसे आप ओपन करोगे तो यहाँ पर आपको अमेजन पे का ऑप्शन दिखाई देगा। तो अमेजन पे वाले ऑप्शन पर आपको एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपके सामने Amazon pay balance, Amazon pay UPI और Amazon pay ICICI credit card credit card आवेदन पूरा करें, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस यहाँ पर आ जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दो मिलियन से भी अधिक भारतीयों ने इसको मतलब जो इसका ऑर्डर लगा दिया, मतलब इसको बनवा दिया है। 2020 तक इसमें 1.4 मिलियन थे, अभी 2 मिलियन से ऊपर हो चुके हैं। और यहाँ पर आप नीचे देख सकते हैं अनलिमिटेड आपको जो है थ्री तीन परसेंट तक रिवार्ड पॉइंट मिलते हैं और एक रिवार्ड पॉइंट का मतलब होता है एक रुपया। और यहाँ पर आप साथ में लिखा हुआ है लाइफ टाइम आपको फ्री में मिलने वाला। और जैसे ही आप पहली बार बनाओगे तो आपको चार सौ रुपये कैशबैक के रूप में मिलेगा, मतलब आप पहली बार ऑर्डर करोगे उस समय। तो सिंपल सा आपको जो है यहाँ पर लिखा हुआ अपना आवेदन पूरा करें, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं अमेजन पे और icici bank. तो इसके अंदर आपको सबसे पहले अपनी डिटेल भरनी है। डिटेल क्या भरनी है मैं आपको पहले पूरा बता देता हूँ। सबसे पहले यहाँ पर आपको अपना जो आधार नंबर है वो यहाँ पर डालना है, उसके बाद नीचे आपको पैन कार्ड नंबर डालना है। तो मैं ये सारी डिटेल भर देता हूँ, हालांकि मेरे कार्ड नहीं बनाना है, लेकिन मैं आपको जितना हो सके उतना मैं यहाँ पर समझा दूंगा।
और यहाँ पर आपको सिंपल सा कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। क्योंकि मेरा कार्ड मैं क्यों नहीं बनाना चाहता हूँ, क्योंकि मेरी उम्र जो है यहाँ पर बीस साल से ऊपर नहीं है, हालांकि मेरा कार्ड बनेगा भी नहीं, तो मेरी उम्र जो है बीस साल से ऊपर नहीं है, तो इस कारण मेरा कार्ड नहीं बना सकता। लेकिन मैं पूरी कोशिश करूँगा आपको समझाने की आपको क्या क्या इसमें स्टेप करने हैं। तो जैसे आप कंटिन्यू पर क्लिक करोगे तो आपके सामने इस प्रकार की इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपको ओटीपी पूछा जाएगा, ओटीपी आपके मोबाइल नंबर पर आ जाएगा अगर आपका मोबाइल नंबर आधार कार्ड से अटैच है तो। यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे यहाँ पर ओटीपी आ चुकी है। अगर आपके पास ओटीपी नहीं आती तो यहाँ पर नीचे देख सकते हैं, यहाँ पर जैसा टाइमर चल रहा है, जैसे ये टाइमर कंप्लीट हो जाएगा तो यहाँ पर रीसेंड ओटीपी वाला ऑप्शन आ जाएगा। तो मैंने यहाँ पर ओटीपी डाल दी है। ओटीपी डालने के बाद सिंपल से आपको जो है कंफर्म एंड प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आपको वेरीफाइड लिखा हुआ आएगा, तो वापस से आपको कंफर्म और प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको जब एड्रेस के बारे में और इस प्रकार की जानकारी आपको यहाँ पर भरनी पड़ेगी। तो यहाँ पर आधार कार्ड के अंदर जो भी जानकारी यहाँ पर अपडेट है वो सिंपल से यहाँ पर अपने आप शो होने लग जाएगी। ऊपर सबसे पहले आपको अपना पर्सनल डिटेल्स में अपना नाम और डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर मिल जाएगा और जेंडर भी अपने आप ही सेलेक्ट किया हुआ मिल जाएगा। नीचे आपको जो मैरिटल स्टेट डालनी है, मैरिड हो या अनमेरिड, उसके बाद ईमेल आईडी डालनी है, अपने माता का नाम डालना है, रेफरेंस में अपने भाई का नाम या सिस्टर का नाम डाल सकते हैं, उनके वापस मोबाइल नंबर डालने हैं और नीचे वाला जो ऑप्शनल है वो आपको खुला छोड़ देना है। तो सिंपल सा मैं जो ये जानकारी पूरी भर देता हूँ। पूरी जानकारी भरने के बाद अगला वाला स्टेप आपको सिंपल सा कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने पूरी सारी जानकारी एक बार भर दी है। भरने के बाद सिंपल सा यहाँ पर आपको जो कंटिन्यू वाला बटन है इस पर आपको एक बार क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो अगला जो इंटरफेस आएगा इस प्रकार का आएगा। यहाँ पर अपना जो एड्रेस है, जो आधार कार्ड में अपडेट है, वो एड्रेस यहाँ पर ऑटोमेटिक ही अटैच हो जाएगा। नीचे आपका लिखा हुआ है is the above address same as your current address, मतलब करंट एड्रेस आपका सेम है या अलग है, तो यहाँ पर आपको यस डाल देना है अगर सेम है। उसके बाद नीचे आपको एम्प्लॉयमेंट टाइप डालना है, सैलरीड है या सेल्फ एम्प्लॉयड है, उसके बारे में आपको बताना पड़ेगा। तो सिंपल सा आपको सैलरीड या सेल्फ एम्प्लॉयड एक बार क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको सेलेक्ट ऑक्यूपेशन टाइप में आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप जैसा भी काम करते हो, चाहे आप स्टूडेंट है, बिजनेस है, रिटायर्ड है या सेल्फ एम्प्लॉयड है, प्रोफेशनल है या पब्लिक सेक्टर में काम करते हैं, तो उसके बारे में यहाँ पर आपको जानकारी भरनी पड़ेगी। उसके बाद सिंपल सा यहाँ पर आपको कंपनी नाम डालना पड़ेगा। उसके बाद अपना जो घर का एड्रेस है वो आपको डालना है, डालने जो कंपनी का एड्रेस है वो डालना है। और दूसरी लाइन में भी कंपनी का एड्रेस, तीसरी लाइन आप खाली छोड़ सकते हैं। और लैंडमार्क मतलब जो आपके आसपास जो फेमस जगह है उसका नाम डालना है, पिन कोड नंबर डालना है, सिटी टाउन का नंबर डालना है, स्टेट का नंबर डालना है। तो सिंपल सा मैं ये जानकारी पूरी एक बार भर देता हूँ। भरने के बाद सिंपल सा आपको आगे कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने ये सारी जानकारी भर दी है। जानकारी भरने के बाद सिंपल सा आपको चेक बॉक्स पर क्लिक कर देना है और आपको सिंपल सा जो है कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। जैसे आप कंटिन्यू पर क्लिक करोगे तो अगला इंटरफेस इस प्रकार का आएगा कि जो आप कार्ड मंगाना चाहते हैं वो किस ऑर्डर, किस एड्रेस पर मंगाना चाहते हैं, तो ऑफिस वाले एड्रेस पर मंगाना चाहते हैं या घर वाले एड्रेस पर। तो सिंपल सा यहाँ पर अगर आप ऑफिस में काम करते हैं तो यहाँ पर ऑफिस में मंगा सकते हैं, घर में काम करते हैं तो आप घर पर भी मंगा सकते हैं। सिंपल सा आपको जो है कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो इस प्रकार का इंटरफेस यहाँ पर आ जाएगा। आपका कार्ड अगर आपकी उम्र 20 साल से ऊपर है तो सिंपल सा आपका बन जाएगा।
मेरी उम्र 20 साल से कम है तो सिंपल सा यहाँ पर लिखा होगा कि you are not eligible for the Amazon ICICI bank credit card, you can apply again in six month, यानी कि छः महीने के बाद अप्लाई कर सकते हैं तो आपका कार्ड आसानी से बन जाएगा। लेकिन मेरी यहाँ पर उम्र जो है अभी बीस साल नहीं है, इस कारण मेरा ये कार्ड नहीं बन सकता है। तो मैंने ये पूरी आपको जानकारी बता दी है कि किस प्रकार आपको जो है amazon pay credit card के लिए अप्लाई करना है। तो आई होप ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।